हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे जो साउथ अफ्रीका और इंडिया के बीच में फर्स्ट ओडीआई स्टार्ट होने जा रहा है उसके बारे में फुल प्रीव्यू के साथ कैसा रहेगा ये पिच। दोनों टीम के कुछ एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो काफ़ी न्यू हैं, आपको उनके बारे में पता नहीं होगा, उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। बस आपको ये पूरा वीडियो देखना है। ये जो मुकाबला है जोहानिसबर्ग के स्टेडियम पे खेला जाएगा, ठीक है। अ, इसके अलावा देखो जो इस ग्राउंड पे बावन मुकाबले हुए हैं ओडीआई के, वो अगर हम देखें तो 248 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है और ओवरऑल अगर आप स्कोरिंग पैटर्न देखोगे तो 15 बार 300 के अबव गया है और 16 बार 200 के बिलो भी रहा है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे रन नहीं बनते हैं। अगर आप रिसेंट मैचेस के स्कोर से देखोगे दो सौ छप्पन, यहाँ पर तीन सौ इकतालीस, दोनों इनिंग में 300 गया, यहाँ पर एक सौ चौरानवे, लेकिन चेज हो गया इजीली सिर्फ तीन विकेट खोकर, यहाँ पे 370, ठीक है। और यहाँ पे देखो फिर से 315, तो मैक्सिमम टाइम आपको अच्छा स्कोर देखने मिला है। स्पिन और पेस की बात करें तो ये एक न्यूट्रल विकेट रहता है बॉलिंग डिपार्टमेंट से। ए वन इस टू टू का रेशियो आप मान के चल सकते हो, क्योंकि अभी तक जो हमने पाँच मैच देखे रिसेंट मैचेस, और उसमें अगर आप देखोगे तो चौबीस विकेट स्पिनर और इक्यावन विकेट जो है, अ, पेसर्स ने लिया, ठीक है, यानी वन इस टू टू का रेशियो है। तो ओवरऑल आप देखोगे तो बैट, बैटर्स को थोड़ा एक्स्ट्रा एडवांटेज रहता है यदि खुद बल्लेबाज खराब ना खेले तो, क्योंकि पिच से ऐसा कुछ नहीं कि बल्लेबाजी करना बहुत मुश्किल है, ठीक है। ये दोनों टीम का हेड टू हेड रिकॉर्ड है। अगर आप देखोगे तो 91 मुकाबले में जो हुआ है उसमें 50 टाइम्स साउथ अफ्रीका ने, 38 टाइम्स इंडिया ने जीता है। वहीं रेन के चांसेस नहीं है यहाँ पर, आपको पूरा मैच होता हुआ दिखेगा। ये दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है, आप देखना चाहो तो देख सकते हो। हो सकता है इंडियन टीम में कुछ भारी चेंजेस भी हो जाए, मैं आपको आफ्टर टॉस बता दूंगा। अभी के लिए आप ये प्लेइंग इलेवन मान के चलो और इसी के अकॉर्डिंग हम लोग एनालिसिस करेंगे। अगर आप देखोगे तो इंडियन टीम में यहाँ पे लेफ्ट हैंडर्स की कमी नहीं है, अगर ये सेम प्लेइंग इलेवन रहा तो। तो ऑफ स्पिनर यहाँ पर अगर आप देखोगे और साउथ अफ्रीका की तरफ से तो एदन मार्करम है, ठीक है। अब, अ, साउथ अफ्रीका की टीम में मैक्सिमम राइट हैंडर है तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, बस, अ, थोड़ा लोअर मिडल ऑर्डर में दो लेफ्ट हैंडर है, मिलर और फेलुकावियो, ठीक है। तो यहाँ पे तिलक वर्मा है ऑफ स्पिनर, बाकी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है अक्षर पटेल। अगर आप यहाँ पे दोनों टीम का बैटिंग बॉल, अ, सॉरी पहले ये देखो प्लेइंग इलेवन, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो रीजा हेंड्रिक्स और आरबी डूस है, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, David Miller, Phehlukwayo, Keshav Maharaj और तबरेज़ शम्सी, ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। आप देखोगे इनका रिसेंट फॉर्म तो रीजा हेंड्रिक्स का फॉर्म उतना अच्छा नहीं था ओडीआई में, अ, एक मैच में अच्छा किया हुआ है। और जॉर्जी, अ, ये जो है लिस्ट क्रिकेट अभी खेले हुए थे, अ, जो कि डोमेस्टिक में पचास ओवर का गेम होता है, उसमें इनका स्कोर थोड़ा बहुत ठीक ठाक था। आरबी डूसे वर्ल्ड कप का जो भी मैचेस खेले उसमें अच्छा फॉर्म था। उसके बाद मार्करम का भी फॉर्म ठीक ठाक ही है। क्लासन का फॉर्म लास्ट के मैचेस में वर्ल्ड कप में अच्छा नहीं किया था, लेकिन स्टार्ट ऑफ द टूर्नामेंट काफ़ी अच्छा कोहराम मचाया हुआ था। उसके बाद डेविड मिलर का इनफॉर्म बल्लेबाज, फेलुकावियो ठीक ठाक स्कोरिंग की हुई है। महाराज का फॉर्म काफ़ी अच्छा था वर्ल्ड कप में ओडीआई में, अगर आपको याद हो तो। लिजार्ड विलियम्स अभी इंटरनेशनली टी ट्वेंटी में अच्छा किया हुआ है।
बर्जर का ये लिस्टे में फॉर्म है, ठीक ठाक है। उसके बाद ये तबरेज़ शामसी है, ठीक है। अब इनके दो मेन स्पिनर शामसी और महाराज, उसके बाद तीन तेज गेंदबाज रहेंगे, लिजार्ड विलियम्स बर्जर मेन, उसके बाद ये असिस्ट करेंगे फेलुकावियो, ठीक है। और ज़रूरत पड़ी सामने लेफ्ट हैंडर है तो Aiden Markram can also bowl. तो ये लोग इनके बॉलिंग ऑप्शंस हो गए। इनके पावर प्ले के जो बॉलर हैं अगर आप देखोगे तो लिजार्ड विलियम्स और बर्जर, डेथ में लिजार्ड विलियम्स, बर्जर और ए फेलुकावियो। ज़रूरत पड़ी तो फेलुकावियो भी इस पर एक्सपीरियंस रखते हैं डेथ में गेंदबाजी करने का। ये दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है, ये देखते हुए चलना। जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको येलो कलर से मेंशन किया हुआ है, तो ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी। अगर आप लोग देखना चाहोगे ना यहाँ पे, तो जैसे मान लो आपको रीजा हेंड्रिक्स का स्टैट्स देखना है, ठीक है, तो कैसे देखोगे? Reeza Hendricks right hand batsman है, थर्टी वन मैच की थर्टी वन इनिंग में आठ सौ अट्ठावन रन बनाए, तीस का एवरेज है, पचास छः किए हैं और एक बार हंड्रेड किया है, ठीक है। अब इनका स्टैट्स अच्छा है तो ऐसे इनको येलो कलर से मेंशन किया हुआ है। तो इसी तरीके से आप देखते हुए चलना किसका स्टैट्स अच्छा है किसका नहीं है। बॉलिंग से भी यहाँ पे रिकॉर्ड देखने मिल जाएगा, पैंसठ इनिंग की अट्ठाईस इनिंग, पैंसठ मैच की अट्ठाईस इनिंग में सत्रह विकेट है मार्करम का। इस तरीके से ये इनके बॉलिंग सेक्शन से स्टैट्स है, ये देखते हुए चलना। केशव महाराज और तबरेज़ शामसी अच्छा स्टैट्स रखते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम से अगर आप नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट इसलिए बताया जा रहा है। यहाँ पर इंडिया की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो वैसे जो इंडिया के इंपॉर्टेंट प्लेयर है, देखो न्यू स्क्वाड है, तो अय्यर, राहुल, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह, ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर है। लेकिन गायकवाड़ जो अपने आप को लिस्ट में काफ़ी बार प्रूव कर चुके हैं, ठीक है, और इनका ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल फॉर्म था। साई सुदर्शन का लिस्ट ए में, यानी जो डोमेस्टिक का पचास ओवर का गेम होता है, फॉर्म अच्छा नहीं था बैटिंग से, बट टैलेंटेड प्लेयर है। श्रेयस अय्यर काफ़ी अच्छा स्कोर था अभी जो वर्ल्ड कप गया है। तिलक वर्मा का इंटरनेशनली ठीक ठाक फॉर्म था, ख़राब भी नहीं कह सकते क्योंकि ज़्यादा मौका मिला नहीं। के राहुल का फॉर्म काफ़ी अच्छा है, रिंकू सिंह का इंटरनेशनली टी ट्वेंटी में काफ़ी बेहतर फॉर्म, अक्षर पटेल का भी फॉर्म ठीक ठाक है, कुलदीप यादव का फॉर्म है ही अच्छा, अर्शदीप का डिसेंट फॉर्म, मुकेश कुमार का डिसेंट फॉर्म है और आवेश खान ही है, ठीक है, इनका भी डिसेंट ही फॉर्म है। इंडियन टीम से ये पांच मेन गेंदबाज रहेंगे, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव दो स्पिनर, अर्शदीप, मुकेश, आवेश खान, ये तीन तेज गेंदबाज। जरूरत पड़ी तो तिलक वर्मा बॉलिंग डाल सकते हैं क्योंकि इनके पास ऑफ स्पिन डालने की एबिलिटी है और सामने लेफ्ट हैंडर रहेंगे तो ये डालते हुए दिख सकते हैं। साई सुदर्शन भी कुछ बार बॉलिंग डालते हैं बट वो रेयर चांस है, लिस्टे में भी रेयर डालते हैं, रेगुलर बॉलर नहीं है। आवेश खान, मुकेश कुमार पावर प्ले के बॉलर रहेंगे इंडियन टीम के। डेथ में इनके पास अर्शदीप, मुकेश कुमार, आवेश खान में से कोई भी आ सकता है। ये तीन इंपॉर्टेंट है डेथ स्पेशलिस्ट में। ये प्लेयर, ये इंडिया के प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हो, हर एक प्लेयर का स्टैट्स सेम वही फॉर्मेट जिस फॉर्मेट में अभी मैंने आपको साउथ अफ्रीका के प्लेयर का स्टैट्स दिखाया, जिसका अच्छा स्टैट्स है उसको येलो कलर से मेंशन किया हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको सिर्फ प्लेयर के स्टैट्स पे फोकस करना है। जब हम टीम एनालिसिस करेंगे ना तो वहाँ पे देख लेंगे किस तरीके से कौन से प्लेयर का सिलेक्शन कब करना है और कब नहीं करना है, ठीक है। तो ये देखते हुए चलना है। ये इंडियन टीम के बॉलर सेक्शन का स्टैट्स है, यहाँ पे देख लेना। अब देखो ये हेड टू हेड प्लेयर का स्टैट्स है। ओवरऑल स्टैट्स देखोगे हेड टू हेड का तो साउथ अफ्रीका की तरफ से बैटर्स की बात करें तो डेविड मिलर 26 मैच की 25 इनिंग में 501 रन, 26 का एवरेज है। Aiden Markram 23, RV Dussey 84, Heinrich Klaasen 42 का एवरेज है। और इंडिया की तरफ से श्रेयस अय्यर 53, संजू सैमसन इफ़ खेलते हैं 40 का एवरेज है, बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। इसके अलावा बॉलिंग से बात करें तो साउथ अफ्रीका की तरफ से फेलुकाव्यो ग्यारह मैच की दस इनिंग में दस विकेट, बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। इंडिया की तरफ से कुलदीप यादव, यूजी चहल, अक्षर पटेल, तीनों स्पिनर्स का रिकॉर्ड देखना कितना बेहतर है, उसका मेन रीज़न है मैं भी आपको आगे बताऊंगा। वॉशिंगटन सुंदर जो कि पार्ट टाइम स्पिनर है, इनका भी रिकॉर्ड अगेंस्ट साउथ अफ्रीका काफ़ी बेहतर है और ये चारों स्पिनर हैं, तो ध्यान रखना ये वाला पॉइंट। इसके बाद वेन्यू स्टैट्स की बात करें तो इस ग्राउंड पर जब मुकाबला होता है तो किसका कैसा रिकॉर्ड है वो देखते हैं। साउथ अफ्रीका की तरफ से डेविड मिलर 69 का एवरेज है एट इनिंग में, 347, एडन मार्करम 82 का एवरेज है, 36 का एवरेज है, आरवी डूसे फेलुकाव्य 34 का एवरेज है। इंडिया की तरफ से ज़्यादा कोई क्रिकेट यहाँ पे खेला नहीं है। फेलुकाव्य और महाराज का रिकॉर्ड अच्छा है यहाँ पे साउथ अफ्रीका की तरफ से। इंडिया की तरफ से कुलदीप यादव एक इनिंग में दो विकेट है। थोड़ा प्लेयर बैटल देखो, यहाँ पे आपको आंसर मिलेगा मैं क्यों बोल रहा था स्पिनर्स का रिकॉर्ड अच्छा है। आरवी डूसे यूजी चहल के सामने दो बार आउट हुए। एडन मार्करम जो कि कुलदीप यादव के सामने भयंकर स्ट्रगल करते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट भी ये स्ट्रगल करते हैं। अब देखो कि अक्षर पटेल ने छः गेंदों में दो बार आउट किया, वहीं इन्होंने वॉशिंगटन सुंदर को भी एक बार विकेट दिया और चहल को भी दो बार एक बार विकेट दिया। तो ये लोग थोड़ा स्पिन को उतना अच्छा नहीं खेल पाते हैं। वहीं अगर हम बात करें हेनरिक क्लासन की, तो इन्होंने कुलदीप यादव को दो बार आउट तो दो बार विकेट जरूर दिया है, लेकिन सतहत्तर रन भी बनाए, तो ये कोई स्ट्रगल नहीं है। वहीं डेविड मिलर यूजी चहल के सामने स्लो खेलें, इकहत्तर गेंदों में तीन बार विकेट दिया है और पचपन रन बनाए, लेकिन ये ऐसा नहीं कि स्पिन के बहुत ख़राब खिलाड़ी हैं। ये स्पिन को डिफेंस करके और हिट नहीं करते, फिर बाद में ये अपना स्ट्राइक रेट मेंटेन भी कर लेते हैं, ये ध्यान रखना है। फेलुकाव्यो कुलदीप यादव के सामने तीन बार आउट हुए। मिडल ऑर्डर के बैट्स लोअर ऑर्डर के बैट्समैन वैसे भी स्ट्रगल करते हैं कुलदीप के सामने, कभी कभी वो जब स्लो ओवर से जस्ट पहले आते हैं तो। उसके बाद इंडियन टीम से कोई इतना ज़्यादा बेहतर रिकॉर्ड या ख़राब रिकॉर्ड रखता नहीं है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका बॉलर्स, तो उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, देखना चाहते हो तो देख सकते हो। कीपिंग सेक्शन से लोकेश राहुल इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, चाहे कोई भी इनिंग हो, क्योंकि देखो इंडियन टीम का जो स्क्वाड है वो काफ़ी न्यू है, तो किसी भी इनिंग में इनकी बल्लेबाजी आनी है, टू से थ्री राउंड तक खेलेंगे। फर्स्ट इनिंग की बल्लेबाजी में कैप्टन भी कर सकते हो। हेनरिक क्लासन भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, कोई भी इनिंग में बल्लेबाजी आने के अच्छे खासे चांसेस है। और वर्ल्ड कप में भले लास्ट के कुछ मैचेज में फॉर्म अच्छा ना दिखाओ, बट स्टार्ट में इन्होंने काफ़ी अच्छी क्रिकेट खेली थी, कभी भी बड़ा पारी खेल सकते हैं। अभी भी तो इधर टी ट्वेंटी में भी थोड़ा अच्छा फॉर्म नहीं था, but you can consider important रहेंगे अगर विकेट कीपिंग भी करेंगे तो। संजू सैमसन खेलेंगे कि नहीं ये कन, आ, मतलब कन्फ्यूज़न है। अगर खेलेंगे भी तो एक मस्ट have pick की कैटेगरी में तो नहीं आएंगे, क्योंकि लंबे समय से इस फॉर्मेट से दूर है, ठीक है, और इनसे अच्छे ऑप्शन हैं हमारे पास। Iyer important important pick world cup में बेहतर फॉर्म में, अभी ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट एक जो टी ट्वेंटी खेला था उसमें फिफ्टी भी स्कोर किया था, तो कप्तानी मटेरियल भी रहेंगे क्योंकि एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं स्क्वाड में जिनका रिकॉर्ड साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा है। आरवी डूसे इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, टेक्निकल बल्लेबाज है, स्टार्ट में थोड़ा समय लेते हैं, बाद में इनिंग को बिल्ड करते हैं। रीजा हेंड्रिक्स थोड़ा स्विंग के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं स्टार्टिंग में और स्पिन को उतना बेहतर नहीं खेलते हैं, लेकिन फिर भी बड़ी पारी खेलने का क्षमता है इनमें क्योंकि इन्होंने किया हुआ है। बस ये स्टार्ट में जब थोड़ा सा डिफेंसिव मोड पे रहते हैं वहाँ पे ये भले झेल ये झेल जाए अगर स्पिनर्स को, अगर टर्न हो रही है तो, और स्टार्टिंग के फेज में इनिशियल स्विंग अगर ये झेल गए तो बाद में ये आराम से अपनी इनिंग को बिल्ड कर लेते हैं और बड़ा स्कोर करके चले जाते हैं। इसलिए अभी के लिए मैंने इनको अपनी टीम में रखा हुआ है, आरवी डूसे और रीजा हेंड्रिक्स। गायकवाड़ भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, मेरी टीम में रहेंगे। देखो इंपॉर्टेंट इसलिए रहेंगे क्योंकि इनका लिस्ट में अगर आप नंबर्स देखोगे ना तो बहुत बेहतर है और अभी तक अपने आप को लिस्ट में प्रूफ सॉरी ओडीआई में प्रूफ नहीं किया है, ज़्यादा मौके भी नहीं मिले, लेकिन टी ट्वेंटी में शतक जड़ा है। आप ये चीज़ मानो कि इनके पास एबिलिटी है बड़ा स्कोर करने का, बस प्रॉब्लम ये है ये भी थोड़ा इनिशियल स्विंग के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं। अगर स्टार्ट में इन्होंने झेल झेल लिया, जो कि नॉर्मली करना चाहिए क्योंकि सामने कोई इतना बेहतर स्विंग का गेंदबाज है नहीं लाइक मार्को यानसन, तो मुझे लगता है अच्छा स्कोर करना चाहिए इनको। रिंकू सिंह, यदि इंडियन टीम फर्स्ट बल्लेबाजी कर रही है ना तो आप इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो क्योंकि इनकी बल्लेबाजी आई तो चांसेस रहेंगे कि ये बड़ा स्कोर करे, क्योंकि किसी भी सिचुएशन में अगर एंकर रोल प्ले करना है वो भी कर लेते हैं, प्लस अगर आते ही फर्स्ट गेंद से हिट करना है तो वो भी कर लेते हैं। तो काफ़ी कैपेबल खिलाड़ी है। डेविड मिलर रिकॉर्ड काफ़ी तगड़े हैं इनके अगेंस्ट इंडियन टीम, फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है। चाहे कोई भी इनिंग हो, अगर आप रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो, चेजिंग में ये और बेटर खेलते हैं, लेकिन दिक्कत कहाँ पे कि बल्लेबाजी थोड़ा नीचे। अगर साउथ अफ्रीका के टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों ने अच्छा खेल लिया तो शायद इनकी बल्लेबाजी भी ना आए, ये एक बड़ा रिस्क फैक्टर होता है। लेकिन अगर बल्लेबाजी आती है तो दस में से सात से आठ बार आप इनको परफॉर्म करते हुए देखोगे, जिस हिसाब से फॉर्म चल रहा है। तो अभी के लिए नहीं लिया है, बट कंडीशनली आप लेना चाहो तो ले सकते हो। बस फिर उस समय आपको साउथ अफ्रीका के टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों को ड्रॉप करना पड़ेगा, लाइक रीजा हेंड्रिक्स। और शायद फर्स्ट इनिंग में अगर इनिशियल स्विंग रहा तो, और या फिर स्पिन को अच्छा खासा टर्न मिलेगा फर्स्ट इनिंग से, ऐसा पिच रिपोर्ट में आता है, तो मैं डेफिनेटली रीजा हेंड्रिक्स की जगह मिलर को लेके जाऊंगा, क्योंकि मिलर स्पिन को भी अच्छा खेलते हैं। साई सुदर्शन देखो काफ़ी टेक्निक वाइज देखोगे तो काफ़ी बेहतर बल्लेबाज है। गुजरात टाइटंस के लिए जब आईपीएल खेला था वहाँ पे भी काफ़ी अच्छा किया था, उससे पहले टीएनपीएल में काफ़ी अच्छा किया हुआ है। बस अभी लिस्ट में उतना अच्छा फॉर्म नहीं है इनका, that's why अभी के लिए मैंने ड्रॉप किया हुआ है। और देखो इंटरनेशनल पे पहले मैच में आके अच्छा करना वो थोड़ा प्रेशर तो रहता है, अभी के लिए मैंने नहीं लिया है, लेकिन प्लेयर टैलेंटेड है। बस देखो अभी ओडीआई में किस तरीके से खेलते हैं, तो अभी के लिए छोड़ा हुआ है। तिलक वर्मा के ऊपर मैंने रिस्क लिया, अगर खेलेंगे और टू डाउन तक भी आएंगे तो मैंने रिस्क लिया हुआ है, क्योंकि अगर ये सिक्स्थ बॉलिंग ऑप्शन के रूप में खेलेंगे तो हो सकता है कुछ ओवर बॉलिंग भी कर जाए, और अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग आती है तो मे भी इनको कुछ ओवर मिल सकता है अगर टर्न रहता है तो। और ऐसा भी है कि देखो इनके पास एबिलिटी है स्कोर अच्छा करने का, बस थोड़ा फॉर्म गड़बड़ है, अभी नहीं अच्छा फॉर्म था टी ट्वेंटी में, बट थोड़ा रिस्क लेके आप ले सकते हो। मैंने इनको रिस्क लेके लिया हुआ है, ठीक है। आपको सेफ जाना है, किसको इनकी जगह ले सकते हो वो भी बता दूंगा। Aiden Markram must have pick due to bowling बैकअप, क्योंकि लेफ्ट स्पिन को अच्छा नहीं खेलते, स्पेशली लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और कुलदीप यादव। बट अभी के लिए मेरी टीम में है, ठीक है, क्योंकि बॉलिंग हो सकती है इनके इनकी हाथ से, क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर अच्छे खासे हैं, बस इसलिए। उसके बाद अक्षर पटेल इंपॉर्टेंट रहेंगे। देखो मैंने आपको दिखाया कि साउथ अफ्रीका के काफ़ी सारे प्लेयर्स स्पिन को अच्छा नहीं खेलते, तो वहाँ पर अक्षर पटेल इंपॉर्टेंट रहेंगे, बल्लेबाजी भी आ सकती है। विहान मुल्डर शायद ना खेले। फेलुकाव्यो की बात करें तो फेलुकाव्यो देखो ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि अगर पाँचवें गेंदबाज के रूप में खेलेंगे और इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी कर रही है तो ये थोड़े इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अगर इनकी टीम सेकंड सेकंड गेंदबाजी कर रही है तो शायद ये थोड़े एवरेज पिक हो जाए, क्योंकि तभी डेथ में आने के चांसेस नहीं रखेंगे। लेकिन हाँ, बल्ले से कुछ खास कर सकते हैं। अभी के लिए लिया हुआ है, अगर ये फर्स्ट गेंदबाजी करेंगे तभी लेंगे, नहीं तो हम किसी अदर प्लेयर को लेंगे। यहाँ पे मैंने कुलदीप यादव को लिया, चाहे कोई भी नहीं होंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। और फर्स्ट इनिंग और second inning wicket taking bowler है, इवन आप वीसी भी कर सकते हो अगर स्पिन के लिए अच्छे विकेट रही तो। केशव महाराज ठीक ठाक बॉलर है, नो डाउट। देखो ओडीआई फॉर्मेट में आप इनसे अच्छा खासा एक्सपेक्ट भी कर सकते हो, क्योंकि ये है इस टाइप के बॉलर, एटलीस्ट एक विकेट इनको मिलता ही मिलता है, और अगर उसमें दो मिल गया तो सोने पे सुहागा है, उसमें फील्डिंग से भी पॉइंट दे देते हैं तो और सोने पे सुहागा है। तो वो चीज़ है, ये आपके लिए एक सेफ पिक में आएंगे। मैंने अभी के लिए नहीं ले पाया हूँ। हाँ, अगर इनकी टीम ऐसा है कि सेकंड गेंदबाजी कर रही है तो आप इनको लेना चाहो तो ले सकते हो, लेकिन देखो सामने लेफ्ट हैंडर अगर रहेंगे ना तो शायद मैं इनको ना लेके मैं शामसी को या फर्स्ट बॉलिंग में लिजार्ड विलियम्स को लेके चले जाऊँ, ठीक है। ये आफ्टर टॉस की बात है, अभी के लिए मैंने फेलुकाव्यो को लिया है क्योंकि बैटिंग बैकअप है। Tabraiz Shamsi wicket taking bowler है, लेकिन स्पिन काफ़ी अच्छा खेलते हैं इंडियन प्लेयर्स, तो मैंने ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं किया इनसे जब तक कि स्पिन हाईली मतलब विकेट हाईली स्पिन ना हो तब तक। मुकेश कुमार डिसेंट बॉलर है, लेके जा सकते हो, कभी कभार अच्छे विकेट लेके जा सकते हैं क्योंकि डेथ में आते हैं, ठीक है। जनरली ये विकेट टेकिंग डिलीवरीज नहीं रखते अपने पिटारे में, बस इसलिए नहीं लिया। रिचार्ड विलियम्स यदि फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी आए तो आप इनको कंसीडर कर सकते हो, डेथ में आते हैं। यूजी चहल पता नहीं खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे तो लंबे समय बाद वापसी कर रहे हैं, रिकॉर्ड तो काफ़ी अच्छा है इन, इनका साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, लेकिन कैसा परफॉर्मेंस रहेगा वो कहना थोड़ा मुश्किल, इसलिए नहीं लिया। अर्शदीप फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी आती है तो you can consider, death में आ सकते हैं। नीचे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं, आवेश खान के अगर एवरेज ऑप्शन रहेंगे और एन बर्जर भी एक एवरेज ऑप्शन ही रहेंगे। इन लोगों को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, जिसकी भी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करे जब ये लोग डेथ में आ सकते हैं। तो अभी के लिए जो टीम हो रही है कुछ इस प्रकार से है। मैंने तिलक वर्मा के ऊपर रिस्क लिया है जैसा बताया, तो मैंने इनको वीसी भी कर दिया है। अगर आपको सेफ जाना है ना तो वीसी के देखो अच्छे ऑप्शन है, Markram, Shreyas Iyer, KL Rahul first bat में आरवी डूसे, ठीक है। इनमें से आप किसी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, जिसमें से केएल राहुल का और मार्करम का डुअल रोल रहेगा। केएल राहुल विकेट कीपिंग भी करेंगे और मार्करम बॉलिंग भी कर सकते हैं। श्रेयस अय्यर का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, फॉर्म भी अच्छा है, you can consider as captain also, ठीक है। ग्रैंड लीग में Reeza Hendricks, Heinrich Klaasen, Axar Patel, R Gaikwad, इनको कैप्टन वाइस कैप्टनसी के तौर पर रोटेट कर सकते हो। ये देखो, ये तो न्यू फॉर्मेट की टीम है जहाँ एक बॉलर लेना अलाउ है, जहाँ पर मुझे जो है तीन बॉलर लेना कंपलसरी है, वहाँ पे मुझे ना चाहते हुए भी तिलक वर्मा को और फेलुकाव्य को ड्रॉप करना पड़ा और रिजार्ड विलियम्स और केशव महाराज को लिए यहाँ पे मैं तबरेज़ शम्सी को भी लेके जा सकता हूँ, ठीक है। बाकी कोई चेंज नहीं किया। अब देखो इस टीम में अगर आपको ग्रैंड लीग की टीम बनानी है तो कैसे बनाओगे? Rinku Singh, David Miller, Tilak Varma, Phelukwayo, Tabraiz Shamsi, सबका सिचुएशन समझाया मैंने, कौन किस सिचुएशन में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, तो अकॉर्डिंगली इनको रोटेट करो अपनी टीम में।
एज प्लेयर, और बाकी जो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन दिया इनको एज कैप्टन या वाइस कैप्टन रोटेट करो, आपकी ग्रैंड लीग की टीम अच्छी बन सकती है। तो होप करता हूँ आपने इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा है। यदि सीखा है तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।